मूल प्रश्न ये है कि जनता इस बात से, मैं फिर कहूंगा अपने विपक्षी दलों के मित्रों से, मित्रवत सलाह दूंगा, जनता इस बात से भी एनॉयड होती, मतलब चिढ़ती है, ऐसा मेरा सेंस कहता है। जब आप ये कहते हो कि अरे वो तो 420 जीत गए, वो भाव अच्छा नहीं जाता। अगर हमने वोट देके जिताया है और कोई ये कहे कि वो तो ऐसे ही जीत गए, नहीं, इसका मतलब आप जनता के जनादेश को अमान्य कर रहे हैं, उससे नुकसान होता है। तकी साहब रुक जाओ अभी। दूसरी बात मैं कहूंगा, इसको एनालाइज करिएगा जाकर घर पे, ठीक। हम लोग टीवी पे कुछ भी बोल सकते हैं, बोलने पे तो कोई पैसा लगता नहीं, लेकिन तथ्य तो तथ्य है। सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कांग्रेस, उसने 14 और 19 में दो नारे सेट किए, केंद्रीय नारे, बाकी छुटपुट सबने अपने अपने एजेंडे बनाए कि केंद्रीय नारे। त्रिपाठी जी का ध्यान चाहूंगा, एक नारा दिया चौकीदार चोर है, क्या है, और एक नारा दिया राफेल, एक इशू बनाया राफेल में भ्रष्टाचार, ठीक। कोर्ट ने क्या कहा, छोड़ो, कोर्ट में आपने माफी मांगी वो भी छोड़ो, मैं उस बहस में नहीं पड़ रहा। इन दोनों नारों के बाद आपने हर जगह कहा, और राहुल जी ने ऐसा आदेश भी पारित किया था कि कांग्रेस के सारे लोग जोर से बोलेंगे इस बात को, और जो धीमे बोलेंगे मैं वीडियो देखूंगा उनको निकाल के बाहर कर दूंगा। कार्य समिति की बैठक में यह बात कही गई थी, क्या याद ही होगा। फिर भारत की जनता ने आपका नारा भी सुना, फिर वोट दिया। तो इतनी नैतिकता तो मानोगे, हाँ मेरा मेरा नारा, मेरा आरोप जनता ने खारिज कर दिया और हम अपने जीवन के सबसे लोएस्ट पॉइंट पर आके खड़े हो गए। इससे कम सीटें तो सीताराम केसरी की लीडरशिप में जब चुनाव हुआ था तब भी नहीं आई थी, तब भी सैकड़ा पार था। ये तो मानो मानो ना सब लोग, ये नहीं मानेंगे। आपने अपनी बुद्धि से, विवेक से सबसे बड़ा नारा उछाला। अखिलेश जी ने कहा कि किसानों की, नौजवानों की, दलितों की, पिछड़ों की, मुसलमानों की सरकार आएगी, ठीक। बाईस में बाईस में सरकार आई, भारतीय जनता पार्टी की रिपीट हुई। तो क्या इसके लिए किसान, नौजवान, दलित, मुसलमान, पिछड़ा, अगड़ा, इनके अलावा कोई अलग से वोटर आया था? नहीं ना, इन्हीं लोगों ने वोट दिया होगा ना, जिन्होंने बारह में आपको जिताया, सात में मायावती जी को जिताया, उन्हीं ने बाईस में योगी जी को जिताया ना, सत्रह में और बाईस में। और हर चीज को खारिज कर देना कि ना अरे सब, अरे भाई सत्रह में जब भारतीय जनता पार्टी चुनाव में जीती है तो सरकार आपकी थी, एडमिनिस्ट्रेशन आपके पास था।
चौदह में जब भारतीय जनता पार्टी ने केंद्र में सरकार बनाई तो कांग्रेस के पास एडमिनिस्ट्रेशन था और यूपी में कांग्रेस के दोस्त का एडमिनिस्ट्रेशन था, सपा का। दोनों की चिट्ठी लगी थी समर्थन में सपा बसपा की कांग्रेस के लिए राष्ट्रपति क्या। फिर भाई थानेदार आप, दरोगा आप, अब बोले जी गड़बड़ कर लिया। अरे कैसे कर लिया फिर, आप थानेदार थे, आप ही दरोगा थे। इसलिए जना जनता के जनादेश के साथ अभद्र टिप्पणी मत करिए, उससे जो कुछ वोट मिल बनता है वो भी चला जाता है। जनता ये अपेक्षा रखती है कि आप विनम्र हो। ये तो मानिए भाई, माई बाप है जनता। नहीं दो मिनट में चेहरे का नूर खींच खींच चला जाता है दो मिनट में मित्र। वोट मिले तो नूर है, वोट नहीं मिला तो नूर चला जाता है। क्या? और जब नूर चला जाता है थोड़े दिनों बाद महल दुमहले गाड़ी घोड़े भी चले जाते हैं। क्या? जो लोग परिवार से, राजनीतिक परिवार से है, कई बार उनके यहां सत्ता रही है, वो लोग संपन्न रह सकते हैं। क्या? घोड़ा गाड़ी अपनी व्यक्तिगत मेंटेन कर सकते हैं, लेकिन राजद तो चला जाता है मित्र। और जो पहली पीढ़ी के राजनेता है त्रिपाठी जी, वो तो बिल्कुल ही बर्बाद हो जाते हैं अगर जनता ने आशीर्वाद नहीं दिया। मैं इसीलिए बार बार कहता हूं कि मैं इस बात, इस तरह का कभी भी स्वीकार नहीं कर सकता कि बंगाल का जनादेश गलत है क्योंकि ममता को दे दिया, पंजाब का जनादेश गलत है क्योंकि arvind kejriwal की पार्टी क्यों दे दिया, उड़ीसा का गलत है कि नवीन बाबू क्यों जिता दिया, योग उत्तर प्रदेश का इसलिए सब, अगर वो सब सही भी है लेकिन यूपी के गलत है। बोले क्यों? बोले योगी को जिता दिया ना। ना भाई साहब, मैं थेतरई की इस सीमा तक नहीं जा सकता। मेरे लिए भारत का हर वोट पवित्र है, उस वोट से अखिलेश जीते चाहे योगी जीते, नवीन पटनायक जीते और चाहे धर्मेंद्र प्रधान जीते, इससे क्या फर्क पड़ता है? आप लोग जिस थेतरई के सातवें आसमान पर खेल सकते हो, मैं नहीं खेल सकता, मैं छोटा आदमी हूं। मेरे लिए भारत का हर वोट उतना ही कीमती। उससे जवाहरलाल जी प्रधानमंत्री बने तो सिर माथे, नरेंद्र मोदी बने तो सिर माथे। इतना तो मानो भाई। आज बड़ी बड़ी बातें सब लोग कर रहे हो, मैं तो कहता हूं मित्रों से कि भैया ये भी ध्यान रखिए, 24 के बाद परिणाम वाले दिन भी बैठना होगा, उसके लिए भी होमवर्क कर लो, कोई अच्छा तर्क तो ढूंढ लो। मान लो बाजी पलट गई, फिर क्या तर्क लाओगे?
कोई तर्क तो होना चाहिए ना। थेतरई नहीं चलेगी, ये जान लीजिए। और गठबंधन के लिए मैं जरूर कहूंगा, महत्वपूर्ण ये नहीं कि पार्टी खुद में कितनी बड़ी है, महत्वपूर्ण ये भी है कि गठबंधन से केवल वोट का ही खेल नहीं होता, जो मेरी समझ है। गठबंधन से एक लाभ ये भी होता है कि आप क्षेत्रीय आकांक्षाओं को राष्ट्रीय मंच देते हैं। क्षेत्रीय दल पनपे ही इसलिए क्योंकि इंदिरा गांधी की एरोगेंस के खिलाफ ही क्षेत्रीय दल पनपे थे, इसलिए भी गठबंधन बुरी चीज नहीं। और जब सरकार अपने बहुमत की हो, स्वतंत्र बहुमत की हो, एक पार्टी को बहुमत हो, वो वो गठबंधन करे तो और अच्छा हो जाता है, तब आप ब्लैकमेलिंग भी नहीं कर सकते। लेकिन हां, ज्यादा से ज्यादा इलाकों के, ज्यादा सामाजिक वर्गों का इंक्लूसिवनेस सरकार में हो जाती है, इसलिए मैं गठबंधन के पक्ष में रहता हूं। हंग असेंबली, हंग पार्लियामेंट नहीं, एक को बहुमत मिलना चाहिए, दृढ़ता से सरकार चले, लेकिन गठ बाकी दल भी सत्तारूढ़ समूह में रहे ताकि देश के हर हिस्से को दिल्ली में प्रतिनिधित्व मिल सके और राज्य का चुनाव हो तो लखनऊ में मिल सके।